आपका स्वागात है तिरपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास बार्मी पॉलिटिकल साइंस स्कुरिटी इना कॉंटेंप्रेडिव वॉर्ड खक्षा बार्मी का जो राजिनी सास का हमारे समक्ष चैप्टर आया है सम कालिन विश्म में सुरक्षा काफी महत पून है इसमें हम कुछ कोशन को उठाएंगे जो काफी महत पून डएगा एक्जाइम भी उसे यह जो कोशन आपके समक्ष पस्तु दोगा वह हिंदी इंग्लिश दोनों ही माद्यम में यहां समझाया जाएगा और आपको स्क्रीन पर दिखेगा भी हिंदी भी दिखेंगे इंग्ल तब होगा जब हम कुषन स्टार्ट करेंगे बलिशन स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूं जिसको सोचना वी चाहिए विचार भी करनाचाहिए और दो यह है जैब वी वेडियो देखिये पूरा देखिये क्योंकि अधूरा जंकारी सदेव खतरनाक होत होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोडिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा और देखिए सेयर का मतलब यह होता है कि आप के थुरू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए यह आप भी नहीं जानोगा इसलिए जो है आप सेयर जरूर करो ठीक ह है चाहे बी ए एम में के बच्चों सभी क्लासों के लिए कुछ न कुछ जो है तिरपान से जंटर में उपलब्ध है तो इसलिए आपके लिए जरूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को सेव कर लो नहीं तो बात में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको की विचार नहीं करना है सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेफ करना है तो यह तो बात था आपके लिए लेकिन आप देखते हमारा आज टॉपिक क्या है तोड़े वी डिसकर्शन मोस इंपोर्टेंट चैप्टर है सिक्यूर्टी इनकॉम टंपरेडिव वार्ट इस इ संप्के का प्यूम टरॉशन टॉशन अपन का जामर्थिशन नच GIS थसक्योर्य थैंपोर्ट । ता तोशन ट newsletter सेफ Krutut छिफार्लिड चैप्स किवलayan खना बसे ट्ह luc leer सेफिए उपेडेश व ट्रीजिशन मोस ङ Stückी थूम ट टॉड़ । 10 मोस टूर्दीर इस डेंपरेडि लार एंतोरा राट स्थे Lessवार जर जातिता क् लेह प्रिस्फत और ऑंपतалась। औरות य। अनीखड E한다. 3. जरीज वह फ्रिया अठ्राट जाट सकस्ट में इंत्थिए य। आपन statue ड्राट जाति है। इन सोर्स आफ मे इा इlor से सम göz फट जिल एंपरुंगार। झास पे इम ए इस आप एंपथा कि यहत झास पाँ किर फरत फूर टाद चाली आफ व लिबेस अरगेर जुड़ दिलि blanket इर शे एषिött का लिड शेव इन से वब स अर टना चाल कोम इंड राभी just a target here civilian that's a first source and the human right refer to the basic condition which on individual is supposed to enjoy as a human beings as a political right freedom of speech and expression and economical right social and civil right to be lead on her neighbor and definitive life you know that is important here the human dot refers to the basic condition of here political right freedom of speech expressions economical right and social civil right to be lead to the horrible and negative life here global poverty refer to the low economical growth and low national income and low standard of living and development of least developed country you know that important the global poverty refer to the low economic growth and low national income and the low standard of living and developing are least developing countries here at least health epidemic is a very serious threat to the country's security because survey acute respiratory syndrome means ars acute respiratory syndrome here ars hiv aids word flu disease spread across country through the migration business and tourism and military operation you know that that's important health health epidemics here the list here is most in the spread across to country here hiv means human immunovirus and the air aids acquired immunodeficiency syndrome here and broad flu disease spread across the country through the migration business tourism and military operation you know that there is a migration disease here there is a coronavirus is a cruel disease spread for the all over the world that's important here 여기에 chu hai to work the dicen and even we realize that you have a lot of tools happening to them collecting mat Saidر sich klaas bar c cvc n crt political silobia knowledge म engagement rika यानि सुरक्षा की गैर परामपरिक धारना को हमने यहां पर व्याख्या करना है देखा जाए तो सुरक्षा की गैर परामपरिक अब धारनाओं में मानव और विश्वी सुरक्षा सामिल है यानि मानव की सुरक्षा और विश्वी की सुरक्षा समलित हैं जिसमें मानव अस्त खत्रे में डालने वाली बहुत से समस्या हैं कहते हैं आज हम अधूनी की युग में आ गए हैं फिर भी हम मानव जाती को खत्रे में डालने में कहीं कसर तक नहीं छोड़ती हैं और इसी कारण से आज जो युद हो रहे हैं वह काफी दुखदाई प्रसितियों को जो है देती हैं और यह सही नहीं है देखा जाए तो प्रभावित करने वाले खत्रे यहां होते हैं किसमें केवल राज्य ही नहीं बलकि व्यक्ति और समदाए भी जो है सामिल हो जाती है राज्य ही नहीं सामिल होते हैं इसमें व्यक्ति और उसके समदाए भी इसके अंतरगत आती है और यह खत्रे की प्राक्विति पर सुयक्षा और खत्रे से निपटने के लिए सही पर उस्प्राश्ट करता है तो यह एक हम या कि उस्रक्षा से बचाता है हमें तो बचाता ही बचाता है देश को भी शुरक्षा के मौहिये से आगे बराता है अब चल देखते हैèse कि clos गयर पторов है क्याव और बताती है हमें और निए देखा जाए इस सोतरों की पहचान हम इस परकार कर सकते हैं यह इसारे जो हम बात कर रहे हैं वो सोत्र है देखा जाय तो सबसे ब fenopatra जो है सोत्र हैं अंतकवाद अंतकवाद का तारपत्य नीकों को जान भूज कर और भेदवाव पुन तडिके से निशाना बनाने के लिए राज़नीतिक हिंसा से है यानि देखा जाए तो अंतकवाद का सबसे बड़ा कारण जो है राजनीतिक है कहते हैं ये अंतकवाद को सहारा भी देते हैं और नागरीकों को जान वूज कर और वेद भाव पून तरीके से हिंसा भी करवाती हैं तो अंतकवाद का सबसे बड़ा खत्रा जो है राजनीतिक हिंसा से है ताकि इस राश्य सरकार खिलाव एक हतियार के रूप में इस्तेमाल किया जाता है अंतकवाद का यानि जिसकी सरकार होती है उस सरकार को गिराने के लिए आज के समय आधूनिक उपयोग करते हैं और हम दूसरे देशों पर अरोप प्रतियोप लगा रहे होती हैं कहते हमें अपने ही देश के लोगों से खत्रा होता है और यह लोग हमेसा देश को दो टुकड़े करने के लिए सदेब तरपत्ते रहती हैं तो यह सबसे बड़े सोत्र हो सकते हैं को पैदा करने वाला ही देशी होती हैं और यह काफी महत पूर्ण सोत्र हो सकती हैं उसके पशाद देखे तो मानव अधिकार उन बुनियादी सिदियों को संभावित करता है जिनका एक वेक्ति को एक इंसान के रूप में राजनीति अधिकार होता है बोलने अविवेक्ति क सुतंत्ता आर्थिक अधिकार समान जनक और गरिमा पूर्ण जीवन जीने और समाजिक और नागरिक अधिकारों को में अनंद लेना चाहिए यानि देखा जाए दूसरा सोत्र जो होता है मानव अधिकार मानव अधिकार जो हमें यह ऐसास कराती है कि हमें बहुत से राजनी आर्थिक अधिकार मिले हुए हैं जिसमें हमें बोलने का अपना जो है विचार रखने का सोतंत्र होते हैं आर्थिक अधिकार भी हमें दी जाती है सम्मान जन्या गरिमा पूर्ण जीवन जीने के लिए भी हमें प्रुसाहित की जाती है तो यह सारे सोत्र हो सकती है उसके पशाद देखें तो वैश्विक गरीवी का तारपत्य यहां पर यही होता है कि कम आर्थी विकास कम राष्टे आय और विकास सील या कम विकास देशों को निम जीवन सतर से यानि देखा जाये तो यह भी गैर प्रांपरिक हो सकती है कि हमारा वैश्विक गरीवी का यहां पर आर्थी यही होता है कि कम आर्थिक विकास यहां पर वैश्विक गरीवी का आर्थी होता है कम आर्थिक विकास कम राष्टे आय और विकास शील या कम विकास देशों के नि खेम होसकते हैं वह स्वंझे महमारी तेश की सुक्षा के लिए कि जया है गम्पीर स्वंड्रोम यानि देखा जाया तो गंबीर श्रवन सिंड्रोम इसमें जो है ए आर एस होता है और इसमें सम्मिलित होता है HIV AIDS बर्ड फ्ली रोग प्रवाशन के दिकारण बेपार प्रेटन सेन्ने अवियान में माध्यम से देशों में फैलते हैं यानि देखा जाए तो महमारी किसी भी देश के रीड की हड़ी तोर देती है और यह महमारी हमारे समक्ष भी आई थी आपको तो करोना वायरस की कहानी तो पता ही होगा यह तो आपके समक्ष ही घटना घटी थी तो इसमें कितनी गंभीर समस्या पैदा कर दिया था पूरे विश्व के लिए ये बहुत बड़ी चिंता के विश्य है और ये नहीं करोना वारिस भी खतम हो गया है वो आज भी हमारे जो है लोगों में विद्धमान है कहते हैं ये सिर्फ अपने समय काल की प्रतिक्षा कर रहा है और ये समय जब आएगा जब इसको फेवर कंडिशन मिलेगी वो फिर से स्प्रेड हो जाएगा तो जरना सी बात है करोना वारिस तो खतरे का सबब तो है ही है और साथ में बहुत सैसे विमारी है जो बहुत ही गंभीर समस्या पैदा करते हैं इसमें से HIV एड्स भी है कहते हैं एड्स जो है ये एक तरह का देखा जाए तो महमारी नहीं है लेकिन फिर भी हमारे देश में कि इस तरह फैल रहा है जैसे महमारी का ही रूपधरन कर लिया हो आपको मैं एड्स के बारे बता दूँ कि ये सिरफ जो होता है ब्लड कॉंटेक्ट से ही होता है और बिना ब्लड कॉंटेक्ट के नहीं होता है लेकिन आज हमारे देश में कहते हैं ऐसे बहुत से कारे हैं जो हम हमारे देश में ऐसे बहुत से चीज़ें जो इसा बीमारी फैलाने के लिए कारक बनते हैं इवन देखे तो ब्लड जो वर्ड फ्ली रोग होता है वो सर्दियों के समय बहुत फैलते हैं और बहुत से जीव जन्तों को तो नुक्सान पहुंचाते ही हैं प्लस इंसानों को भी प्रभाव हमें देखने को मिलता है और यह एक तरह का महमारी का रूपधारन कर लेता है और कहते हैं एक देश से दूसरे देशों में यह बेपार के तुरू परेटन के तुरू यह सैन्ने अभियान के माद्यम से एक देश से दूसरे देशों में फैल जाते हैं इवन देख था कि सभी देश जो है एक दुसरे के साथ बेपार, परियाटन, सेन्ने अवियान चला रहे थे, जिनके कारण जो हर एक देश में ये फैल गया, और लोगों को जो है काफी हद तक विनास किया, तो ये काफी महत पूर्ण है, और ये सब गैर परामपरिक सोत्र है, गैर जरूरत है, और जितना हो इसदो करने की जरूरत है, क्योंकि शेर कीजिएगा, तभी दुसरे बच्चों का तेर होगा, इसलिए सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, अभी शेर कीजिए, पहली बार मैंने चनल प्यायों, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है और चाहते हो कि और वी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे जर्नल सी बात है दोस्तों चुनको सब्सक्राइब कर लीजिए सब्सक्राइब कीजिएगा तभी आने वाला समय में अगला वीडियो का नोटिफिकर्शन मिलेगा और आपको तो पता ही होगा कि त तो पूर्ण तो सोचिये नहीं विचार न कीजिए अभी तरह पार्णस्टडि सेंटर को सब्सक्राइब करके अपने मिवाल में सेव कीजिए क्याि